हेलो एब्रिवन दिस इस स्वाती फ्रॉम जैनरांड स्वरस्वती विद्यमंदिर इंटर कॉलेज आज हम अपनी वी हाइव की वुक के स्टार्ट कर रहे हैं उसका फर्स्ट लेसन है दफ़न दे हैड तो बेसिकली ये जो स्टोरी है ये बहुत साल आगे की है ये 2,157th एयर की स्टोरी है जहाँ पर उस टाइम के जो स्कूल है उनके बारे में बताया गया है और उन बच्चों को एक बुक मिली है जिसमें आज के टाइम के जो स्कूल हैं उनकी बाते लिखी हुई है तो future schools कैसे होंगे इस story में इन चीजों को बताया गया है और यह story लिखी गई है आईजेक एरिनोबगारा अब हम बात करेंगे lesson 2 जिसका name है The Sound of Music यह lesson two parts में divided है तो first part जो है वो Evelyn Glennie का है listens to sound without hearing it मतलब sound को सुनना यानि बिना सुने यह जो Evelyn Glennie है यह deaf है यानि यह सुन नहीं सकती है लेकिन यह music को feel कर सकती है और इसका जो दूसरा part है यह है ता शेहनाई of विस्मिल्ला खान विस्मिल्ला खान को हम सभी जानते हैं यह एक शेहनाई प्लेयर है तो इस पूरे lesson में हम उनके बारे में बहुत कुछ जानेंगे हमारा third chapter है The Little Girl written by Catherine Mansfield इसमें एक लड़की की कहानी है चुकि अपनी उसके फादर के साथ उसके relationship को दिखाया गया है हम लोग जानते हैं कि हमें जब बड़े लोग डाटते हैं हमारे parents डाटते हैं किसी चीज को मना करते हैं तो हमें बहुत गुसा आता है लेकिन यह story है उस लड़की की कि जिसको starting में इन चीजों को लेकर बहुत परिशानी होती है गुसा आता है लेकिन अपनी age बढ़ने के साथ सथ वो यह realize करती है कि यह चीजें actual में सही होती है हमारा lesson four है A truly beautiful mind truly beautiful mind में जो beautiful mind है वो actual में जिसकी बात हो रही है वो है Albert Einstein तो यहाँ पर एक तरह से आप यह समझ सकते हैं कि यह biography है Albert Einstein की और उनका childhood और उनके आगे के inventions क्या-क्या उनकी life में हुआ इन सभी चीजों को हम इस chapter में पढ़ेंगे चलते हैं अपने lesson number five यानि the snake and the mirror की तरफ अपने patient के साथ बैठे हुए है और इसमें जो है क्या कहते हैं वो यह बताते हैं अपने patient को पूसते हैं पहले उन से कि क्या आपने महसूस किया है कि कभी कोई cobra आपके आसपास या आपके किसी body part पर आकर बैठा हो तो इस तरह की यह जो है एक अच्छा सा incident वो अपने patient को सुना रहे हैं तो यहां पर जिनके childhood की बात हो रही है वो है एपी जे अब्दुलकलाम जिनको हम जानते भी है कि वो हमारे इंडिया की 11th president भी रहे हैं और एक well-known scientist थे तो उनकी एक autobiography थी जो की wings of fire नाम से उन्होंने लिखी थी तो यह उसी का ही extract है यानि उन्हीं की लिखी हुई autobiography में से कुछ चीजें उनके child hood के बारे में यहां पर बताई गई है अब हम बात करेंगे अपनी विहाइफ की वुकर lesson number 7 packing के बारे में यह जो कहानी है यह author की कहानी है इसमें तीन character है एक author और उनके दो friends जो की एक trip पर जा रहे हैं और अपनी packing कर रहे हैं तो packing करते समय जो जो adventures होते हैं जो जो चीजे required होती हैं क्या चीजें दिमाग में हमें रखनी चाहिए इन चीजों को author ने इसमें discuss किया है lesson 8 reach for the top यह story two parts में divided है और इसके पहले continuing कैसे start हुई इन चीजों को बताया गया है इसका जो second part है वो related है मारिया शारापोवा से जो की एक russian tennis player है और इनके बारे में इस उनकी personality कैसी है इसके बारे में इस chapter में हमें बताया जाएगा now telling about the chapter number 9 and this is the bond of love तो इसमें बिटा हमने देखा होगा कि जो हमारे pets होते हैं वो generally cow होती है पैर्ट होती है या dog होता है लेकिन इसमें जिस bond of love की बात हो रही है वो बात हो रही है एक human being के और एक bear के बीच में तो यह जो इस story के writer है यह इनकी wife और एक bear के बीच में जो love को wand है उसके बारे में बात हो रही है और कैसे यह bear उनके घर तक पहुँचा इस story में हम पढ़ेंगे लेसन 10 काठ मांडू यह बिक्रम सेट की कहानी है जिन्होंने अपनी बुक में काठ मांडू गए हुए अपने experiences को share किया है और हिंदू के जो पशुपतिनात मंदिर और बौधो के इस्तूप के बारे में बताया है आर 11 चेप्टर इस इफ आई वर यू यानि काश मैं तुम होता तो यह कहानी में जो मुख्य किरदार हैं वो हैं जिराट जिन्होंने अपनी बुद्धिमानी से एक गुसपैठी को ना सिर्फ पकड़ा बलकि उससे अपनी जान बचाई तो यहाँ पर बेटा यह आपका स्लावस इंट्रोडक्शन फिनेश होता है और जो मेरा नेक्स्ट वीडियो होगा वो आपका जो फर्स्ट चैप्टर है यानि दी फन दे हैड इस चैप्टर के एक्स्प्लेनेशन का होगा तो आई होब कि यह आपको समझ आया हो थैंक यू झाल